Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे monasteries के बारे में। monasteries क्या होती है, सबसे पहला सवाल आपके मन में यही होगा। कौन बनवाता है सर, क्यों बनवाते हैं, कैसे बनवाते हैं, ये सारे सवाल जो है आपके वो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, सुलझाने वाले हैं। देखो, आप सभी लोगों ने वीडियोस में, मूवीज में इस तरह से बुद्धिस्ट monasteries देखी होगी, बुद्धिस्ट मॉन्क्स को देखा होगा, छोटे-छोटे मॉन्क्स भी होते हैं आपके बराबर, ठीक है, 6th क्लास में, तो ये सारी चीजें आपने देखी होगी, ठीक है। बहुत सारे लोग घूमने भी गए होंगे यहाँ पे monasteries में। तो जैसे आप देखेंगे, आप इंडिया में भी monasteries हैं बहुत सारी, अरुणाचल प्रदेश में तवांग मोनास्ट्री है, ठीक है, हेमिस मोनास्ट्री है। तो इस तरह से क्या है, monasteries हैं बहुत सारी। monasteries होती क्या है, तो आपने अभी पिछले वीडियो में संघ पढ़ के आए थे। अब संघ क्या हो गया, ग्रुप हो गया। तो जो सारे इंसान, जो सारे लोग जो क्या चाहते थे, नॉलेज सीख करना चाहते, जो चाहते थे कि सत्य की तलाश में निकले हुए हम, हमें परम ज्ञान, एनलाइटमेंट मिल जाए हमें, जो लोग इस तरह की सोच रख रहे थे, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग एक साथ रहते हैं, मेडिटेट करते हैं, सारी चीजें करते हैं। लेकिन अब उन्हें over the period of time क्या होगा कि एक जगह पर रह के करना होगा ना, मतलब एक स्पेस भी तो लगेगा, वैसे नहीं रोड पे बैठ के करने लगेंगे मेडिटेशन, तो वो स्पेस भी लगेगा। तो उनका जो रेसिडेंशियल एरिया कहलाएगा वो मोनास्ट्री कहलाएगा। इसका इवोल्यूशन कैसे क्या हुआ वो सारी चीजें आप सिस्टमेटिकली समझते चलो। तो both Jain and Buddha monks, ठीक है, went from place to place. अब क्या होता था, जैसे आप देखोगे तो जैनिज्म, बुद्धिज्म, ये जो मॉन्क्स होते थे, ठीक है, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे कंटिन्यूअसली। अब क्यों मूव करते थे, ऐसे नहीं ट्रैवलर है, बहुत शौक है घूमने का, वो ट्रैवल इसलिए करते थे क्योंकि वो अपना संदेश लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, अपनी टीचिंग्स, बुद्धा की टीचिंग लोगों तक पहुंचाना चाहते थे वो, ठीक है, महावीर की टीचिंग लोगों तक पहुंचाना चाहते थे। तो अब आज क्या है, आज तो अगर आपको कोई मैसेज पहुंचाना है, किसी की कोई शिक्षा पहुंचाना है, तो आप क्या करते हो, व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सारी चीजों से क्या कर लेते हो, बहुत आसानी से पहुंचा देते हो। लेकिन उस समय पे पॉसिबल नहीं था, तो उस समय पे फिजिकली खुद मूव करना पड़ता था मॉन्क्स को, ताकि वो अपना संदेश लोगों तक पहुंचा पाए, बुद्धा का संदेश, महावीर का संदेश लोगों तक पहुंचा पाए, ठीक है। तो इस कारण से क्या होता है, both Jain and Buddha monks went from place to place, clear है, for teaching people, to teach people, ये क्लियर हुआ। अब क्या होता था देखो, तो साल भर वो मूव नहीं कर सकते थे। The only time they stayed in one place was during rainy season. जब तक मौसम ठीक है, मौसम ठीक है इन द सेंस कि जो दूसरे सीजन्स रहेंगे, समर्स, विंटर्स, ठीक है, तो उसमें क्या करेंगे, उसमें तो कंटिन्यूअसली मूव करते रहेंगे। क्यों? क्योंकि ठीक है गर्मी है तो आ, मान लो कि पतले कपड़े पहन लेंगे, विंटर्स हैं तो मोटे कपड़े पहन लेंगे और चलते रहेंगे, लोगों को बताते रहेंगे, सिखाते रहेंगे। अब लेकिन क्या होता है कि मान लो जब बारिश आ गई, तो बारिश में प्रैक्टिकली पहले क्या होता था, पहले लोग रुक जाते थे, मूव नहीं करते थे, कहीं आना जाना बंद रहता था चार महीने के लिए। बहुत सारे रीजन थे, क्योंकि बारिश भी पहले बहुत ज्यादा होती थी, साथ ही साथ में पहले मोटरेबल रोड नहीं होते थे ना, मतलब रास्ते कच्चे होते थे, रास्ते कच्चे होते थे। इसका मतलब क्या है कि एक बार बारिश गिर गई, मतलब बारिश हो गई, एक बार पानी गिर गया ज्यादा, तो उन रास्तों पर फिर चलना मुश्किल हो जाता था, दिक्कतें आती थी। नदी, पहले ब्रिज नहीं होते थे, नदी पार करना पॉसिबल नहीं हो पाता था। तो देखो ये चीज आप देखना कंटिन्यूटी कैसे समझते हैं हम कि कल्चर जो है ना, कल्चर सिर्फ एक रिलीजन से कभी नहीं बनता है। ये चीज आप देख रहे हो बुद्धिज्म जैनिज्म के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हो, यही चीज क्या है, आज से ना कुछ तो आज से 100 साल पहले चौमासे होते थे, ठीक है। आपके दादाजी वगैरह अगर हैं तो उनसे पूछिएगा कि चौमासे वाला सिस्टम क्या होता था। तो जो हिंदू सेंट्स हैं वो भी क्या करते थे, वो भी 4 महीने के लिए जिस गांव में रुके हुए हैं तो उसी गांव में रुक जाते थे। जैसे वो भी कंटिन्यूसली मूव करते हैं, तो अगर मान लो बारिश लग गई और वो किसी गांव में तो वहीं रुकते थे, 4 महीने लोगों से भिक्षा मांगते थे, वहीं रहते थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि रेनी सीजन जो रहता है उस समय पे मूवमेंट बंद हो जाती है, रेनी सीजन पे मूवमेंट बंद हो जाती है। तो therefore, therefore their supporters build temporary shelters for them in gardens, ठीक है, और they lived in natural caves in hilly areas. तो अब क्या होता था, जो मॉन्क्स थे, those who were on continuous move, ठीक है, टीचिंग पीपल, तो वो लोग क्या करते हैं, वो रुक जाते हैं, ठीक है, और उनके जो सपोर्टर्स होते थे उनके लिए एक टेम्पररी सेटलमेंट, क्योंकि पता है 4 महीने रुकना, 4 महीने बाद फिर अपना वही काम है, लोगों को अपना संदेश पहुंचाना है, तो 4 महीने के लिए वो रुकते थे। तो अब जब रुकते थे तो उनके सपोर्टर्स, उनके फॉलोवर्स जो होते थे मॉन्क्स के, वो उनके लिए टेम्पररी शेल्टर बना देते थे। टेम्पररी शेल्टर्स गार्डन में हो सकता है, नेचुरल केव्स में बना दिया जाता था। तो जैसे अब आपको ये इमेज दी आपकी बुक में, क्या है ये, a cave hollowed out in hills, ठीक है, this is a cave in Karle, present day Maharashtra, present day Maharashtra. Monks and nuns lived and meditated in this shelters. तो अब देखो यहाँ पे क्या है, एक बहुत अच्छी चीज बताता हूँ जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, ध्यान रखना क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब आप क्या देखोगे, rock cut architecture, art and culture वाले पार्ट से, तो rock cut architecture, Buddhist monasteries जो है या फिर बुद्धिस्ट केव्स, तो यहाँ पे क्या है आप देखोगे तो उस टाइम पीरियड में क्या होता है, इस तरह से टेम्पररी सेटलमेंट्स बनाए जाते थे उनके सपोर्टर्स के द्वारा। तो वेस्टर्न पार्ट में आपको ऐसे क्या है, डगआउट केव्स मिलेगी हिली एरियाज में, ठीक है, जैसे वेस्टर्न ये महाराष्ट्र का दिया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे कनेक्ट करना होगा, एनसीईआरटी में से कहां क्या पढ़ना है, कैसे कनेक्ट करना है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पढ़ के तो आप एक दिन में पूरी बुक खत्म कर सकते हो, लेकिन रीडिंग ही नहीं लगाना है ना, उसको कनेक्टिविटी डेवलप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर हुआ? अब आगे देखो क्या, तो over the period of time, over the period of time many supporters of monks and nuns and they themselves felt the need of more permanent shelters. अब जैसे क्या होता है, संघ बड़ा होते चले गया, अब संघ जब बड़ा होते चले गया तो समय के साथ में क्या लगा बहुत सारे मॉन्क्स को, बहुत सारी नन्स को, ठीक है, monks is for male and nuns is for female. तो अब बहुत सारे भिक्षुस को, भिक्षुनीस को क्या लगा कि अब हमें एक परमानेंट सेटलमेंट चाहिए रहेगा जिसमें हम क्या कर सके, अपने जो अपना संघ है, अपना जो ग्रुप है, वो सारे लोग एक साथ वहां रह सके, मेडिटेट कर सके। तो परमानेंट स्ट्रक्चर जब बनाने की बात करी तो वो परमानेंट स्ट्रक्चर्स monasteries कहलाए, ठीक है। तो देयरफॉर monasteries वर बिल्ड, जैसे गोम्पास भी कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश वगैरह में, बुद्धिस्ट मोनास्ट्री, तवांग मोनास्ट्री जैसे मैंने आपको बताई, ठीक है। तो देयरफॉर monasteries वर बिल्ड। और इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें विहारास भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना है, बुद्धिस्ट monasteries को विहारास भी कहा जाता है। The earliest viharas were made of wood and then of bricks. तो पहले लकड़ी से बनाए गए, बहुत शुरुआत में जो बनाए गए, फिर जैसे इवोल्यूशन हो रहा है ना टाइम के साथ धीरे धीरे, तो ब्रिक्स से बनाए गए, मिट्टी से बनाए गए, ईंट से बनाए गए। फिर क्या होता है, समवेयर इवन इन The caves that were dug out in hills specially in western India. तो rock cut architecture related to religion, Buddhism से जुड़ा हुआ जो आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे एक गुफा होती, एक हिल है मान लो, ठीक है, ये पहाड़ था, अब इस पहाड़ में क्या करा, इतनी रॉक को कार्व कर दिया और ऐसी ऐसा अंदर से क्या कर दिया, कार्विंग निकाल के डग आउट करके एक केव बना दी, गुफा बना दी, वहां पे मेडिटेशन हो रहा है बढ़िया। तो ये बोल तो मोनेस्ट्री ऐसी निकल के आ गई वेस्टर्न इंडिया में। क्लियर? अजंता एलोरा वाली जो गुफाएं हैं ना, तो वो आपको मतलब एक तरह से ऐसे रिलेट करना कि वो किस तरह से रॉक कट है। अगर आप घूमने गए हो तो वहां पे रॉक कट मतलब एक चट्टान में से आप क्या कर रहे हो, हिस्सा काट के गुफा बना दे रहे हो मोनेस्ट्री टाइप से, कि वहां पे आराम से रह सके, मेडिटेशन कर सके, अपने लेक्चर्स दे सके। कौन? मॉन्क्स। ठीक। The land on which the viharas, अब जैसे विहारा बनाए जा रहे हैं, मान लो अगर मान लो आ, क्या हो रहा है कि इस तरह की कोई मोनेस्ट्री बनाई जा रही है, तो अब ये तो दिखती बात है कि आपको जमीन पे बनाई गई है। तो इस तरह से जब monasteries बनाई जाती थी तो the land on which the viharas was built was donated by a rich merchant और अ लैंडलॉर्ड और द किंग। ठीक है, तो यूजुअली जो लैंड वाला पार्ट होता था वो किसी इन्फ्लुएंशियल किंग, लैंडलॉर्ड जिनके पास जमीन ज्यादा होती थी तो वो डोनेट कर देते थे, बोलते थे कि हाँ यार अच्छा इंसान है, ठीक है, संत आदमी है, तो इन्हें क्या कर देते हैं, हम जगह दान दे देते हैं, यहाँ पे वो मोनेस्ट्री बना सके अपनी। ठीक है, फिर क्या होता था, तो the local people came with gifts of food, clothing and medicine for the monks and nuns. अब आपको पता है इन्होंने तो सब त्याग दिया, इन्होंने बोल दिया कि हमें हमारा तो कुछ नहीं, एक पैसा भी नहीं बचाया हमने। तो लोकल पीपल जो है उनके पास किस लिए आते थे, लोकल पीपल इनके पास आते थे गिफ्ट लेके, ठीक है, लोकल पीपल इनके पास आते थे मेडिसिन लेके, लोकल पीपल आते थे इनके पास कपड़े लेके, वो गिफ्ट के फॉर्म में लाते थे कि प्रभु ये आप रख लीजिए, और बदले में क्या होता था, वो उनके पास बैठते थे तो in return they taught the people, वो उनको अपने लेक्चर्स देते थे, ठीक है, लेक्चर्स ऐसे सोशल साइंस वाले नहीं, मतलब वो बताते थे फिलोसॉफी, बुद्धा की टीचिंग्स, महावीर की टीचिंग्स, ये सारी चीजें उन्हें बदले में समझाई जाती थी। आया समझ में? तो ये monasteries थी, monasteries के बारे में बताया। तो अब जो संघ है, तो संघ क्या हो गया, over the period of time systematic way में एक इंस्टीट्यूशन, मतलब जहां मोनेस्ट्री जहां रह सके मॉन्क्स, उनके लिए वो बनाई गई, ठीक है। तो ये ये भी डेवलपमेंट हुआ, ये मैंने आपको बताया रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। तो वैसे अगर देखा जाए तो आपकी बुक का ये लास्ट टॉपिक था, ठीक है, लेकिन इसमें एक बॉक्स और बचा अभी, आश्रम सिस्टम जो है, बुद्धिज्म जैनिज्म में आपने देख लिया क्या डेवलपमेंट हो रहा था, आश्रम सिस्टम हिंदुइज्म में जो डेवलप हुआ था वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। यहाँ पे एक बहुत सुंदर सा टेक्स्ट है, ये देखो क्या है, a Buddhist text tell us, ठीक है, तो टेल्स अस क्या बोलता है Buddhist text, just as the water of rivers lose their names and separateness when they flow into the mighty ocean. तो क्या है, जब आप समुद्र में जाके देखते हो ना, तो समुद्र में तो सारी नदियां आके अपना पानी डाल देती है। अब आप आइडेंटिफाई कर सकते हो क्या कि ये इस नदी का पानी है, ये इस नदी का नाम ये है, पूरा समुद्र बन जाता है वो तो, ठीक है। तो उसी तरह से क्या बोला है कि so are varna and ranks and family forgotten when the followers of Buddha Join the order of monks, ठीक है। तो जब आप मॉन्क बनते हो इस तरह से, ठीक है, तो आपका कौन सा वर्ण है, आपकी क्या रैंक है, आपकी क्या फैमिली है, वो सारी चीजें भुला दी जाती है। आप सिर्फ बुद्धा के फॉलोवर होते हो। आपके बीच में ऊंच नीच जो आपका, आपकी बोलते हैं ना सो कॉल्ड आइडेंटिटी जो बनाई गई है, कंस्ट्रक्ट की गई है, वो सारी चली जाती है। तो ये बताते हैं कि हाँ इक्वालिटी पे फोकस करता है बुद्धिज्म, ठीक है, ये हो गया। So this was all about monasteries. I hope you enjoyed it. सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, जिसमें हम आश्रम सिस्टम समझेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.